नमस्कार, मैं डॉक्टर ओपी सोनी। आज एक अत्यधिक महत्वपूर्ण किंतु बहुत ही सामान्य विषय पर हम आपसे चर्चा करना चाहेंगे। वह सामान्य सा विषय है Psychology of Happiness या प्रसन्नता का मनोविज्ञान। प्रसन्नता वह सामान्य सा शब्द है जिससे प्रत्येक व्यक्ति निरंतर अपरिचित अथवा अप्रसन्नता वह सामान्य सा शब्द है जिससे प्रत्येक व्यक्ति पूर्णतया परिचित है। हमने उस इसको उल्टा इसलिए कहा कि प्रसन्नता से अपरिचित है, क्योंकि सामान्यतया आपने देखा होगा समाज में अत्यधिक लोग आपको अप्रसन्न दिखाई पड़ते हैं, प्रसन्न लोगों का प्रतिशत बहुत ही कम है। इसका सीधा सा मतलब यह हुआ कि प्रसन्नता से परिचय हमारा बहुत कम होता है, अप्रसन्नता से परिचय हमारा ज्यादा होता है। हमारे दिमाग में एक प्रश्न उठता है कि आखिर यह प्रसन्नता है क्या? प्रसन्नता वह महत्वपूर्ण घटक है जो कहीं पर भी खरीदने से नहीं मिलती, बल्कि उसे अपने में स्वयं आत्मसात करना होता है। इसके पहले एक प्रश्न और उठता है हमारे दिमाग में कि यदि प्रसन्नता एक अभिव्यक्ति है जो किसी न किसी व्यक्ति अथवा सजीव प्राणी में निवास करती है, मैंने ये महसूस किया है कि मनुष्य को तो छोड़ दीजिए, ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, अगर कोई चिड़िया भी है जिसे आपकी आवश्यकता है, जैसे ही आप उसके नजदीक पहुंचते हैं वैसे ही वह अपनी प्रसन्नता का प्रदर्शन किसी न किसी तरीके से करता है। यदि वह तोता है तो बोल करके प्रदर्शन करता है। प्रश्न यह है कि वह आपको देख करके प्रसन्न क्यों हो जाता है? अगर सरल एवं स्पष्ट शब्दों में कहें कि जिस व्यक्ति को, चाहे वो सजीव हो अथवा मनुष्य हो, आपसे भय नहीं होता, वह आपको देख करके प्रसन्न हो जाता है।
तो यदि समाज में प्रसन्नता अधिक घट रही है और अप्रसन्नता बढ़ रही है, इसका मतलब यह हुआ कि डर कहीं न कहीं अत्यधिक मात्रा में इन्वॉल्व हो रहा है, यानी डर का वातावरण बढ़ रहा है। यह डर आर्थिक डर हो सकता है, यह डर नौकरी प्राप्त न करने का डर हो सकता है, यह डर भविष्य की समस्याओं के समाधान न करने का हो सकता है। इसमें थोड़ा सा आगे एक प्रश्न और भी आता है कि प्रसन्न कौन है? क्वेश्चन मार्क हमने इसलिए लगाया कि सामान्य रूप से किसी व्यक्ति से पूछेंगे कि क्या भैया आप प्रसन्न हो? हाँ प्रसन्न तो है, लेकिन समस्याएँ बहुत हैं। तो हमारा प्रश्न जो सामान्य रूप से जो प्रसन्नता के निर्धारक तत्व होते हैं, प्रसन्न कौन है? पहला कहेंगे जिनके पास अत्यधिक धन हो वो प्रसन्न है। दूसरा प्रश्न कहेंगे कि अत्यधिक खूबसूरत हो, मिस वर्ल्ड, मिस एशिया, वह प्रसन्न है, या हीरो हीरोइन प्रसन्न है। तीसरा प्रश्न यह है कि जो अत्यधिक महँगी वस्तुओं का उपभोग करता है। सामान्य रूप से आपने देखा होगा कि अप्रसन्नता का व्यवसाय भारत में निरंतर बढ़ रहा है। आप कहेंगे कि ये कैसी बात कर रहे हैं, मोहल्ले में दहेज क्यों बढ़ता है जिससे दूसरे पक्ष के लोग अप्रसन्न हो जाएँ। आप अपनी लड़की अथवा लड़के की शादी महँगे से महँगे मैरिज हॉल में इसलिए करना चाहते हैं जिससे समाज के दूसरे लोग जिनकी आर्थिक स्थिति नहीं है वह अप्रसन्न हो जाए। समाज में प्रत्येक व्यक्ति निरंतर इसी व्यवस्था में लगा रहता है जिससे मैं अत्यधिक प्रसन्न हो जाऊँ, दूसरे व्यक्ति अप्रसन्न हो जाए। इस प्रकार प्रसन्नता एक तुलनात्मक घटक है। लोग यह चाहते हैं, खासकर जो भौतिकतावादी लोग हैं, वो यह चाहते हैं कि कुछ इस तरीके की व्यवस्था कर दी जाए जिससे अत्यधिक लोग प्रसन्न हो जाएँ। मसलन हम उस गाड़ी से चलें जो गाड़ी किसी के पास ना हो, हम वह पानी पिए जो गाड़ी जो पानी कोई ना पी सकता हो, हम उस घर में रहें जिस घर के अगल बगल कोई फटक ना सकता हो। सेम चीज जैसे अंग्रेजों ने लिखा था कि Indian and dogs not allowed, उसी तरीके से जब अधिकांश लोग अप्रसन्न होंगे तो प्रसन्नता जो भौतिकतावादी लोग हैं वह प्रसन्न होंगे। प्रसन्नता को मैं दो प्रकार के घटकों से सुनिश्चित कर सकता हूं। पहला घटक है प्रसन्नता और भौतिक जगत। सारे मनुष्य जानते हैं कि यह संसार नश्वर है, इसलिए जो भी भौतिक चीजें हैं वह समस्त नश्वर है। इसलिए जो व्यक्ति भौतिक वस्तुओं जैसे रुपया, संपत्ति, बंगला, गाड़ी, पद, प्रतिष्ठा, कला आदि के द्वारा अपनी प्रसन्नता को सुनिश्चित करना है या सुनिश्चित करता है तो यह एक क्षणिक प्रसन्नता होती है। जैसे ही वह अपने से अधिक भौतिक जगत वाली प्रसन्नता वाले व्यक्ति को देखता है, वैसे ही वह अत्यधिक अप्रसन्न होने लगता है। यदि कोई धनी व्यक्ति है तो वह तब तक प्रसन्न रहता है जब तक उसे उससे ज्यादा धनी व्यक्ति नहीं दिखाई पड़ता। यदि कोई 20 लाख की गाड़ी में चल रहा है तो वह तब तक अपने आप को धनी समझता है जब तक उससे कोई बड़ी गाड़ी वाला नहीं दिख जाता। अगर कोई महिला खूबसूरत है तो वह तब तक प्रसन्न रहती है जब तक उससे खूबसूरत महिला उसको दिखाई नहीं पड़ती। जैसे ही उसको अपने से ज्यादा खूबसूरत महिला दिखाई पड़ती है वैसे ही वह अप्रसन्न होने लगता है। इस प्रकार भौतिकतावादी शक्तियों अथवा विशेषताओं अथवा घटकों के आधार पर प्रस्तुत होने वाली प्रसन्नता क्षणिक प्रसन्नता है। जैसे कि जैसे कि।
मनोवैज्ञानिक सलाहकार महोदय लाइट टाइम।